नमस्ते दोस्तों CSF Basing YouTube चैनल पे आपका स्वागत है दोस्तों 1 अक्तूबर 2023 से GST एक्ट में बहुत बड़ा बदलाव किया गया है जिसके दोरा के GST में इंपोर्ट एसके एडिट को क्लेम करने की प्रोविजिन को चेंज किया गया है तो दोस्तों आप इस वीडियो को अंत सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन वेल पे भी प्रेस कर दीजिए ताके आपको GST के रेगुलर अपडेट मिलते रहें दोस्तों CBIC के दोरा नोटिकेशन जारी किया गया था जिसमें के बताया गया था कि Finance Act 2023 के जो क्लेम करने की जो के Section 16 के अंतरगत आती है जो के Finance Act 2023 के दोरा अमेंड की गई है दोस्तों यह Finance Act 2023 का Close 138 जो के 1 अक्तूबर 2023 से लागू किया जा रहा है दोस्तों इसके दोरा CGST Act में अमेंडमेंड की गई है CGST Act के Section 16 के सब Section 2 के अंतरगत जो Second Provision दी गई है दोस्तों उसमें अमेंडमेंट की गई है जहाँ पे वर्ड लिखा गया था Added to his Output Tax Liability along with Interest Thereon दोस्तों भी हाँ पे वर्ड जो है वो Change किये गई है Paid by him along with Interest Payable under Section 50 तो इसका क्या impact आएगा Input as credit से लेटर वो हम अभी discuss कर लेते हैं दोस्तों यह सक्षन 16 GST Act का जो किया बताता है कि Input as credit को लेने के लिए आपको किन condition को पूरा करना है उसके बाद यह आपको Input as credit मिलता है दोस्तों यहाँ पर Section 2 के अंतरगर जो second provision दी गई है वो यह कहती है कि जो supplier होता है गुर्जयाफी service का उसको आपको payment करनी होती है और payment करने के लिए दोस्तों आपके पास 180 days होता है दो यह date of receipt से नहीं count की जाते कि आपने goods or service कब receive की है बलकि date of invoice of supplier से count की जाते हैं तो दोस्तों यदि आप 180 days के अंदर payment नहीं करते हैं तो इस case में आप input as credit claim नहीं कर सकते हैं बले ही आपके supplier ने gesture 1 में आपकी detail upload कर दी है और वो आपके gesture 2 में आ भी गई है आपने उसका input as credit भी claim क कर लिया है लेकिन फिर भी दोस्तों आप input as credit को claim करने के लिए eligible नहीं है आपको reverse करना होता है तो दोस्तों आपको input as credit to reverse करना ही है लेकिन इसके साथ ही आपको interest pay करना है और interest pay करने के लिए आपको section 50 को refer करना है कि उसमें क्या rate दिये गए है interest की calculation करने के लिए यानि कि दोस्तों यदि आप input as schedule को avail भी कर लेते हैं, utilize भी कर लेते हैं तो section 50 के coding आपको interest pay करना होता है दोस्तों इसके लिए government के द्वारा rule भी prescribe के गए हैं कि आपको ये amount कैसे pay करना है दोस्तों यदि आवाने TDS के अंदर supplier को payment नहीं करते हैं तो rule 37 ये कहता था कि amount आपको pay करना होता है या फिर दोस्तों आप reverse भी कर सकते हैं तो आप GSTR 3B में इसका reversal करेंगे और reversal करते हुए आपको interest भी pay करना है जो कि section 50 में mention किया गया है तो दोस्तों यदि आप 180 days के अंदर payment नहीं करेंगे तो उस case में आपको reversal करना होता है विद इन ट्रस्ट है लेकिन यहाँ पे यह भी provision दी गई है कि आप इस amount को reclaim कर सकते हैं यदि आप 180 days के बाद इसकी payment करते हैं दोस्तों यदि आप मान लीजिए आपने 100 rupees की purchase की है जिसमें दे कि 50 rupees pay कर दिया 180 days के अंदर 50 rupees पे नहीं किया है तो जो input as credit reverse करना है कि आप पूरे 100 rupees के उपर reverse करना है या से 50 rupees के उपर ही reverse करना है जो अपने pay नहीं किया है तो answer है दोस्तों आपको से 50 rupees के उपर ही input as credit reverse करना है जो pay नहीं किया है क्योंकि यहाँ पे देखिए वर्ल्डिंग परपोर्शने टु दा अमाउंट नोट पे टु दा सप्लायर यह वर्ल्ड इंसर्ट किया गया था गुवर्मेंट के दौरा इसके लावा दोस्तों जेस्टी पोर्टिल पर यह दिया आप लोगिन करते हैं सलसी टैम में लेजर में यहाँ पर एलेक्ट्रोनिक ग्रिवर्स टैन्री एकलेम स्टेट्मेंट में आपको दिखाई देगी तो इसके बारे में हमने अल्री वीडियो बनाई हुई अपने चैनल पर उससे आप रैफर कर सकते हैं तो चलिए डिसकस करते हैं फर्दर अमेंड्मेंट जो के हुई है फर्स अक्तूबर 23 से दोस्तो input as credit से लेटर जो second amendment हुई है section 16 के अंतरिगत ही दोस्तो second provision के बाद जो third provision दी गई थी उसमें amendment हुई है तो दोस्तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं third provision में जहाँ पर word made by him लिखा गया था वहाँ पर to the supplier यह word insert किये गए हैं तो यह कहाँ पर insert किये गए हैं इसका क्या impact आएगा आपके accounting के उपर और input as credit के उपर उसे example के साथ discuss करेंगे तो दोस्तो section 16 में ही second provision तो यह कहती थी कि अधिया 180 days के अंदर supplier को payment नहीं करते हैं invoice की date से तो आपको input as credit को reverse करना है with interest और third provision यह कहती थी कि यह आप 180 days के बाद payment कर देंगे तो उस case में आप input as credit को re-avail कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर पहले wording दी गई थी provider also that the recipient shall be entitled to avail of the credit of input tax on payment made by him दोस्तों अभी यहाँ पर जो wording insult की गई है to the supplier word insult किया गया है of the amount towards the value of goods or service or both along with tax payable there on इस परकार दोस्तों यदि यह बाप 180 days के बाद payment करेंगे तो payment supplier को होनी चाहिए किसी और व्यक्ति को नहीं होनी चाहिए तो इसे example के साथ discuss करते हैं दोस्तों मार लिजी Mr. A के द्वारा goods purchase की गई है Mr. B से तो यहाँ पर Mr. A recipient हुआ Mr. B supplier हुआ लेकिन payment 180 days के अंदर नहीं की गई Mr. A के द्वारा और उसके बाद payment की गई लेकिन payment Mr. C को की गई क्योंकि Mr. B के द्वारा instruction दी गई Mr. A को कि payment directly Mr. C को कर दी जाए तो दोस्तों यदि आवाने TDS के अंदर payment नहीं करते हैं तो उसके इसमें आपको input as credit reverse करना है विद इंटरस्ट तो Mr. A को अपनी GST 3 B में यह input as credit reverse करना है दोस्तों उसके बाद अभी तक यह provision थी 30 सप्तमबर 23 तक के भले ही payment supplier को की जाए या फिर supplier के दोरा कोई और व्यक्ति उत्राइस किया गया उसको की जाए तब भी आप input as credit क्लेम करने के लिए eligible थे तो आप re-avail कर सकते थे लेकिन 1st October 2023 से माना जाएगा कि अधि आपने supplier को payment की है तो ही आप input as credit को re-avail कर सकते हैं इस परकार यदि आप supplier की instruction पे किसी और व्यक्ति को pay कर रहे हैं तो भी आप input as credit क्लेम करने के लिए eligible नहीं होंगे तो यह बहुत बड़ा बदलाव है दोस्तों आपको अपनी accounting की जो entry है वो देखनी है कि आप कैसे करते हैं क्योंकि supplier के ledger account में ही payment जो जानी चाहिए पाएंगे दोस्तों इसके लिए government के तवारा GST3B के format में भी changes किये गए हैं जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर आप 180 days के अंदर payment नहीं करते हैं तो यहां पर table 4B close to के इंतरगत आपको other के इंतरगत वो amount reverse करना होता है दोस्तों यह आपने timely reverse किया हुआ है तो उस case में दी 180 days के बाद आप payment करेंगे तो फिर आप reclaim कर पाएंगे तो यहां पर आपको table 4A5 के अंतरगत वो amount दिखाना है जो के आप reclaim कर रहे हैं और इसके साथ ही आपर table 4D के अंतरगत IEC reclaimed which was reversed under table 4B2 in earlier tax period यहां पर भी यह आपको दिखाना होगा तो यहां पर जब आप reporting करेंगे तो government के दोवारा चेक किया जाएगा आपके reclaim ledger के साथ जो के हमने discuss किया है इस परकार अब आपको input as schedule को claim करते हुए इन बातों का ध्यान रखना है उमीद करते हैं आपके लिए news useful रही होगी कि पर लाइक करें और share करें ताकि सभी लोगों ते के जानकारी पहुंच पाएं और वो GST की compliance कर पाएं regular GST और tax update के लिए इस चैनल को subscribe करें friends आप TDS income tax GST और accounting software audit trail के साथ compliance असानी से कर सकते हैं इन software के demo देखने के लिए आप हमें mobile number के साथ email कर दीजिए taxil.gmail.com पर आप हमें telegram app csfb-sync taxil पर join कर सकते हैं थाके आप GST और income tax के regular update अपने mobile पर ही प्राप्त कर सकें